कालसर्प एक ऐसा योग है जो जातक के पूर्व जन्म के किसी जघन्य अपराध के दंड या शाप के फलस्वरूप उसकी जन्म कुंडली में परिलक्षित होता है। व्यावहारिक रूप से पीड़ित व्यक्ति आर्थिक व शारीरिक रूप से परेशान तो होता ही है, मुख्य रूप से उसे रोजगार, स्वास्थ्य, दाम्पत्य जीवन, रोजगारी जीवन और संतान संबंधी कष्ट होता है। या तो उसे संतान होती ही नहीं और अगर होती है तो वह बहुत ही दुर्बल व रोगी होती है। उसकी रोजीरोटी का जुगाड़ भी बड़ी मुश्किल से हो पाता है। व्यक्ति का जीवन बहुत ही दिक्कतदायक, मानसिक रूप से परेशानी की स्थिति में रहने वाला, धन के लिए कष्टपूर्ण और हर काम में रुकावट, परेशानी और पैसों की किल्लत जीवन भर उसे समय-समय पर परेशान करती रहती है। कालसर्प योग से ग्रसित व्यक्ति के जीवन में कभी भी राजयोग नहीं आता। उसके जीवन में हर प्रकार की बाधाएं उसे नकारात्मक सोच का धनी बना देती है। जब केतु से राहु के बीच में सभी ग्रह उपस्थित हो तथा केतु से राहु के बीच में कोई भी भाव रिक्त न हो, तब कुंडली में बनने वाला ऐसा योग पूर्ण कालसर्प योग कहलाता है। कालसर्प दोष के सभी भेदों में से बारहवें शेषनाग कालसर्प दोष को उदाहरण सहित एवं कुंडली प्रस्तुत करते हुए समझाने का प्रयास कर रहे हैं। शायद आप लोगों को अच्छी तरह समझ में आए। केतु छठे भाव में और राहु बारहवें भाव में हो तथा इसके बीच सारे ग्रह आ जाए तो शेषनाग कालसर्प योग बनता है। शास्त्रोक्त परिभाषा के दायरे में यह योग परिगणित नहीं है, किंतु व्यवहार में लोग इस योग संबंधी बाधाओं से पीड़ित अवश्य देखे जाते हैं। इस योग से पीड़ित जातकों की मनोकामनाएं हमेशा विलंब से ही पूरी होती है। दोष निवारण के कुछ सरल उपाय। उपाय पहला, किसी शुभ मुहूर्त में नम शिवाय की ग्यारह माला जप करने के उपरांत शिवलिंग का गाय के दूध से अभिषेक करें और शिव को प्रिय बेलपत्र आदि सामग्रियां श्रद्धापूर्वक अर्पित करें। साथ ही तांबे का बना सर्प विधिवत पूजन के उपरांत शिवलिंग पर समर्पित करें। उपाय दूसरा, हनुमान चालीसा का एक सौ आठ बार पाठ करें और मंगलवार के दिन हनुमान जी की प्रतिमा पर लाल वस्त्र सहित सिंदूर, चमेली का तेल व बताशा चढ़ाएं।
उपाय तीसरा, किसी शुभ मुहूर्त में मसूर की दाल तीन बार गरीबों को दान करें। उपाय चौथा, सवा महीने जौ के दाने पक्षियों को खिलाने के बाद ही कोई नया काम प्रारंभ करे, सफलता अवश्य मिलेगी। उपाय पांचवा, काल सर्प दोष निवारण यंत्र घर में स्थापित करके उसकी नित्य प्रति पूजा करे और भोजनालय में ही बैठकर भोजन करे, अन्य कमरों में नहीं। उपाय छठा, किसी शुभ मुहूर्त में नागपाश यंत्र अभिमंत्रित कर धारण करें और शयन कक्ष में बेडशीट व पर्दे लाल रंग के प्रयोग में लाएं। उपाय सातवां, शुभ मुहूर्त में मुख्य द्वार पर अष्टत्तु या चांदी का स्वस्तिक लगाएं और उसके दोनों ओर धातु निर्मित नाग चिपका दे तथा एक बार देवदारू, सरसों तथा लोवान इन तीनों को उबालकर स्नान करें। इस प्रकार के छोटे-छोटे उपायों से इस प्रकार के दोषों से छुटकारा मिलता है और जीवन में सुख शांति तथा व्यवसाय में उन्नति प्राप्त होती है।